अच्छा जी, तो अब हम देखेंगे why Nations Fail का book review करेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है because इसमें हमें कंटेम्प्ररी इश्यूज़ के बारे में पता चलता है। इसमें हमें कंट्रीज़ के फॉल्टर्स और किस तरह से नेशंस फेल होती हैं, उनके डिमाइज़ का क्या के कौन से रीजंस होते हैं और उनके डिक्लाइन के कौन कौन से वजूहात हम सारे देखेंगे इस वीडियो में। तो why Nations Fail, सबसे पहले हमें समझना होगा कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से किसी भी नेशन को फेलियर का सामना करना पड़ता है, वेदर it is geography या फिर कल्चरल रिजिडिटी या फिर इग्नोरेंट हाइपोथीसिस। तो इन तीनों में से अगर हम देखें, इस बुक के ऑथर ने एनालाइज़ किया कि इन तीनों में से कोई ख़ास वजूहात नहीं है किसी भी नेशन के फेल होने के लिए। तो उन्होंने बहुत ही कंट्रीज़ का रेफरेंस दिया जिनकी जियोग्राफी सही नहीं थी, जिनकी डेमोग्राफी सही नहीं थी, लेकिन फिर भी वो नेशंस सस्टेन कर गई because of, अगर ये लगता है कि क्लाइमेट की वजह से नेशंस नहीं सक्सेसफुल हो सकती तो ये एक मिथ होगा। ठीक है, कल्चरल रिजिडिटी जिसमें कंजर्वेटिव कल्चर की वजह से कोई नेशन फेल हो जाए तो ऐसा भी नहीं हो सकता। बहुत सारे ऐसे एग्जांपल्स हैं जिनकी वजह से कल्चरल कंजर्वेशन के बाद भी वो नेशंस उभर के सामने आई। And ignorance hypothesis means leaders ignorant बहुत सारी नेशंस के, लेकिन फिर भी हम देख सकते हैं कि इग्नोर इग्नोरेंट लीडर्स के बावजूद भी बहुत सारी ऐसी नेशंस हैं जो कि सक्सेसफुल हो गई। तो रियल रीज़न कौन सा है किसी भी नेशन के फेलियर का और उसके सक्सेस का? तो ये केस स्टडी इस बुक में ऑथर बताते हैं कि two types of institution are there, जो फेल्ड नेशन है, जो गरीब कंट्रीज़ हैं एंड जो रिच कंट्रीज़ हैं, उनमें टू टाइप्स ऑफ इंस्टीट्यूशंस होते हैं। सबसे पहले इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस और दूसरे एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस। अब हम पहले एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस देखेंगे जो किसी भी नेशन को पुअर बनाते हैं। एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशन ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जिनमें अगर किसी भी नेशन में इस तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं तो वो नेशन फेल हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उसके एलीट्स जो हैं वो नैरो माइंडेड होंगे, वो उस नेशन के रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करेंगे और उस उन रिसोर्सेज को अपने बेनिफिट के लिए, अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करेंगे, गरीब आवाम के लिए नहीं यूज़ करेंगे। उस कंट्री में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, मार्केट इकोनॉमी नहीं होगी, स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा, पॉलिसीज़ नहीं होंगी, health care system, education, policy making और जो ओवरऑल सिनारियो होगा वो उस कंट्री का पुअर होगा, जिसकी वजह से वो कंट्री फेल हो जाएगा बिकॉज ऑफ एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशन। इसकी एग्जांपल अगर हम देख लें तो नॉर्थ कोरिया जो कि रशिया का पार्ट था, वो आज के क- दौर में अगर कंपेयर किया जाए साउथ कोरिया से तो वीक है। क्यों? क्योंकि रशियन कंजर्वेटिव जो थी, उनकी कंजर्वेटिव थॉट्स थी या कंजर्वेटिव पॉलिसीज़ के अंडर आ गया नॉर्थ कोरिया, तो वो as compare to South Korea इतना ज़्यादा सस्टेन नहीं कर सका, वो वीक एंड फ्रेजाइल है। लेकिन अगर उसके कंपैरिजन में अगर हम देखें साउथ कोरिया को, तो वो ज़्यादा प्रोस्पेरस है बिकॉज वो अमेरिका के अंडर में आ गया, अमेरिका की साइड में आ गया। तो वहाँ पे ऐसी पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट की गई जहाँ पे मार्केट इकोनॉमी की ग्रोथ हुई, जहाँ पे रूल ऑफ लॉ हुई हुई जहाँ पे अकाउंटेबिलिटी, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन, सारी चीज़ों को एक पॉजिटिव वे में चलाया गया, पॉलिसीज़ को रिफॉर्म किया गया, जिसकी वजह से साउथ कोरिया की इकोनॉमी ने सस्टेन किया और साउथ कोरिया टॉप पावर्स में कंसीडर किया जाता है आजकल। तो इस तरह से एक्सट्रैक्टिव इंक्लूज एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस किस किसी भी कौम के फेलियर का रीज़न बन सकते हैं। अब दूसरे type of institutions are inclusive institutions, ठीक है, ये ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जिसमें लॉ एंड आर्डर इम्पोज किया जाता है, जिसमें ह्यूमन डेवलपमेंट पे काम किया जाता है, जिसकी गवर्नमेंट अकाउंटेबल होती है। यहाँ पे education, health, job opportunities, policy making की जाती है और जो भी इलीट्स हैं वो उस कंट्री के बेनिफिट के लिए, उस कंट्री की सोवरेनिटी के लिए काम करते हैं। तो इसी तरह से वो कंट्रीज सस्टेन करते हैं। अब जैसे पहले मैंने नॉर्थ कोरिया का एग्जाम्पल कोट किया जो कि रशिया के अंडर में था, जिसमें एक्सट्रैक्टिव इंक्लूसिव एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस थे, लेकिन साउथ कोरिया में इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस हैं। यहाँ पे अमेरिका ने ऐसी पॉलिसीज़ रिफॉर्म करवाई जिसकी वजह से साउथ कोरिया आज फ्लोरिश्ड है as compare to North Korea. ठीक है, अमेरिका खुद देख लें तो इसकी जब बर्थ हुई थी तो ये इतनी पावरफुल कंट्री नहीं था, लेकिन today it is powerful country because it has inclusive institutions. ठीक है, तो इस सारी प्रॉस्पेरिटी में, सारी इस सक्सेस में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, सालों साल लग जाते हैं, लेकिन इन द एंड रिजल्ट्स मिलती हैं। आप ब्रिटिश की ब्रिटेन की हिस्ट्री देख लें, ब्रिटिश की अपलिफ्ट को देख लें, किस तरह से उसने सस्टेन किया। फ्रेंच को देख लें, फ्रांस के फ्रांस किस तरह से रिवोल्यूशन आया, मोनार्की को डिक्टेट रिपब्लिक रिपब्लिकन में कन्वर्ट किया गया। तो इस तरह से आज फ्रांस का, आप फ्रांस की कंडीशन देख लें, ये प्रॉस्पेरस कंट्रीज़ में काउंट की जाती हैं।
अमेरिकन अकाउंटेबिलिटी सिस्टम, चाइना के इंस्टीट्यूशंस को देख लें, उन्होंने एम्प्लॉयमेंट जनरेट की और आज चाइना दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने जा रहा है। This is only because of inclusive institutions. तो यही बेसिक डिफरेंसेस होते हैं, जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जो नैरो एलीट होते हैं उस कंट्री के, वो ही डिटरमाइन करते हैं कि वो कंट्री इंडिपेंडेंट होगा या फिर वो कंट्री हमेशा गरीब रहेगा। तो अब आप अपना एक सेंस यूज़ करें, अपनी थिंकिंग यूज़ करें, एजुकेशन आप, आप अपने एजुकेशन को प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन करें यहाँ पे और अपना आइडिया लगाएं कि पाकिस्तान में किस तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं, वो एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस हैं या फिर इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस हैं। आप पाकिस्तान में देखें तो यहाँ पे आ, क्या आप अपनी थॉट को यूज़ करें कि क्या यहाँ पे मार्केट इकोनॉमी सस्टेन होती है या क्या यहाँ पे रूल ऑफ लॉ इम्पोज हो रहा है, क्या यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन, जॉब्स और सारी पॉलिसीज़ को पॉजिटिवली एलोकेट किया जाता है या फिर नहीं। तो आप अपने एक डिडक्शन के थ्रू इस आ, कोई कंक्लूजन निकालें कि पाकिस्तान में इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस हैं या फिर एक्सक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस हैं। तो इस तरह से आ, हमें बहुत सारे लेसन्स मिल सकते हैं इस बुक से कि किस तरह से किसी भी नेशन को अगर सक्सेसफुल कामयाब बनाना है तो उसकी पॉलिसी मेकिंग इस तरह से की जाए कि उसमें इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशन को इंट्रोड्यूस करवाया जाए ताकि फ्यूचर में उसके पॉजिटिव बेनिफिट्स मिल सकें। तो ये था रिव्यू हाउ Nations Fail का बुक का रिव्यू और हम दूसरी वीडियोस में और भी बुक्स के रिव्यूज़ करेंगे और ये मैं पूरी एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा वीडियोस के रिव्यूज़, बुक्स के रिव्यूज़ की, जिसमें आपको रिव्यूज़ मिलेंगे। और सब्सक्राइब करें चैनल को और इसको नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप अपडेटेड रह सकें।